Hello guys, welcome back. So story ऐसे स्टार्ट होती है कि क्लास में सबको पता चल जाता है कि वो प्यारा सा म्यूज़िक किसने बनाया होता है। यहाँ पर लड़कियाँ नोटिस कर लेती हैं कि जो रिंग उस लड़के ने सेम वीडियो में पहनी हुई है, वही सेम कांगवुक भी पहना हुआ है। इसके बाद सैरा एंड उसकी चमची को पता चल जाता है, साथ में पूरी क्लास को भी पता चल जाता है। यहाँ पे यूरी उसी वीडियो को देख रही होती है, वो सोचती है कि यार ये मुझे कैसे पता नहीं चला, मुझे तो पता होना चाहिए था। इसके बाद कांगवुक उसके पीछे से आता है एंड वो देखता है कि ये मेरी वीडियो देख रही है, अरे वाह। इसके बाद वो यूरी के पास आता है, उसे देख कर यूरी अपना मोबाइल छुपा लेती है। आफ्टर दैट वो दोनों बातें करते हैं। यहाँ पर यूरी अपने फ्यूचर प्लान्स के बारे में बताती है। तभी कांगवुक कहता है कि उसे तो कॉलेज जाना ही नहीं है। दो यून जब अपने घर पहुंचता है तो उसकी मॉम फिर से उसका सामान जो कुछ एक्स्ट्रा उसने इतने दिनों में जमा किया था वो उठाकर बाहर फेंकने लगती हैं। उसे कहती हैं कि तुम्हें इन सारी फालतू फालतू की चीज़ों की ज़रूरत क्या है बेटा, अगर तुम इन सबसे डिस्ट्रैक्ट होते रहोगे तो पढ़ोगे कब। इसके बाद दोयुन कहता है कि मॉम ये चीज़ें मुझे डिस्ट्रैक्ट नहीं करती। यहाँ पर मॉम कहती है कि नहीं, ऐसा हो ही नहीं सकता। इस पर उसकी बिल्कुल भी नहीं चलती और उसकी मॉम उसका सामान उठाकर बाहर डंप कर देती हैं। आफ्टर दैट दोयून अपने ट्यूशन टीचर से नई क्वेश्चन प्रैक्टिस बुक लाया था। यहाँ पर सभी लोग कह रहे थे कि काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है एंड तुम्हारे एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। यहाँ पर यूनबिन ये सारी बातें सुन रही होती है। दरअसल दोयुन और यूनबिन दोनों टॉपर हैं, दोनों में फर्स्ट आने का कंपटीशन तो चलता ही है। यूनबिन इस, इन सब चीज़ों को काफ़ी ज़्यादा सीरियस लेती है। इसके बाद जब सभी क्लास से बाहर चले जाते हैं, यूनबिन देखती है कि कोई नहीं है तो वो दोयुन की प्रैक्टिस कॉपी को देखने के लिए चली जाती है। यहाँ पर गलती से उसके हाथ से कॉफ़ी गिर जाती है उसी पर। इसके बाद क्या था, वो सब सब कुछ सत्यानाश हो जाता है। आफ्टर दैट वो ठीक करने की कोशिश करती है, लेकिन अब गिर गई तो अब उसे कैसे निकालेगी। वो वहीं पर छोड़कर वहाँ से भाग जाती है। तभी सभी लोग आते हैं और कहते हैं कि यार ये ये घिनौनी हरकत किसने की है, वो इंसान तुमसे जलता होगा दोयुन, एंड चिंता मत करो। यहाँ पर दोयुन कहता है कि इट्स ओके, क्या पता किसी से गलती से हो गया हो एंड ये कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं है, मैं दूसरा अफोर्ड कर लूँगा, मेरे ट्यूशन टीचर के बाद बहुत सारे हैं। इसके बाद यून बिन खुद जाकर दोयुन को बताती है कि मैं बहुत ज़्यादा सॉरी हूँ बिकॉज वो मुझसे गलती से हो गया था, सीरियसली मेरा ऐसा कोई इंटेंशन नहीं था। यहाँ पर दोयुन कहता है कि इट्स ओके, तुम्हें सफाई देने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं समझ सकता हूँ ये गलती से हुआ होगा। वो नए क्वेश्चन पेपर यून बिन के साथ शेयर करता है। तभी यून बिन कहती है ये क्या है। तभी दोयुन कहता है कि तुम्हें इसकी ज़रूरत होगी बट ले लो, चिंता मत करो, ये एक फ्रेंड्स की तरह समझ के ले लो। यहाँ पर यूनबिन कहती है तुम मुझे क्यों दे रहे हो, जबकि तो तुम्हें मुझे एक कंपटीशन की तरह देखना चाहिए। तभी दोयुन कहता है कि हमारे रास्ते अलग हैं, तुम्हें शायद कहीं और पहुँचना है और मुझे कहीं और।
फर्स्ट आना मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि हम कितना पढ़ रहे हैं एंड फ्यूचर के लिए कितना सोच रहे हैं। उनको वो सब बातें थोड़ी अजीब लगती हैं। दो उनको डिस्कस्टिंग कहकर चली जाती है। पढ़ाई के अलावा कुछ काम करती नहीं है। वो बस पूरी तरीके से अपनी पढ़ाई पर फोकस करना चाहती थी, लेकिन आज उसका पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लग रहा था। वो जो कुछ पढ़ रही थी उसके दिमाग के ऊपर से जा रहा था। इसके बाद जब वो कैफ़े में काम कर रही थी तो वहाँ पर भी पढ़ने की कोशिश कर रही थी एंड इतना काम एंड पढ़ाई के चक्कर में वो वहीं पर बेहोश हो जाती है। ये कैफ़े की ओनर हॉस्पिटल ले जाते हैं एंड वहाँ पर वो उसे वहीं पर छुड़कर चले जाते हैं। यून में जब वहाँ पर उठती है तो उसे ना ही अपनी तबीयत की चिंता थी ना ही कुछ की। वो बस इतना पूछती है कि इसका पूरा बिल कितना है। यहाँ पर जो कंपाउंडर रहती हैं वो कहती हैं after one an hour counter पे आना एंड वहाँ पर पे कर देना। यूनियन के पास इतने पैसे होते ही नहीं है कि वो ये सब पे कर सके। इसके बाद उसे बस एक ही रास्ता दिखता है और वो है चांसोल। वो चांसोल को कॉल करती है। यहाँ पर चांसोल भाई साहब आज कुछ अलग ही मूड में थे। वो दरअसल जीना को प्रपोज करने वाले थे। पूरी तैयारी कर कर जब वो की मॉम के होटल पहुंचता है तो वहाँ पर उसे जब यूनमिन का कॉल आता है तो वो सारी बात अधूरी छोड़कर वहीं से भागता है। यहाँ पर जब वो यूनमिन को देखता है तो वो कहता है कि तुम फिर से बीमार पड़ गई। तभी यूनमिन कहती है कि इस बार I am sorry, मैं थोड़ी एम्बेरस भी हूँ कि मैंने तुमसे पैसे लिए हैं। यहाँ पर चांसुल कहता है कि इट्स ओके, मैं तुम्हारा फ्रेंड हूँ, इतना तो कर ही सकता हूँ यार। इसके बाद वो पैसे पे करता है, दोनों साथ में घर जाने लगते हैं। यूनमिन कुछ ज़्यादा बीमार होती है, वो ढंग से चल भी नहीं पाती, तभी चांसुल उसकी हेल्प करता है। यहाँ पर यूनमिन कहती है कि पहली बार किसी इंसान ने उसकी इतनी ज़्यादा मदद की है। वो चांसुल से कहती है कि देखना, वो उसे जैसे ही अगले महीने की सैलरी मिलेगी वो सबसे पहले उसी के पैसे वापस कर देगी। तभी चांसुल कहता है कि हाँ ठीक है, बाद में कर देना, अभी जाओ घर पर। आफ्टर दैट जीना दोयुन से मिलने का डिसाइड करती है। जब वो मिलने के लिए जाती है तो दोयुन को देखकर सरप्राइज होती है और वो कहती है कि दोयुन तुम थे वो। तभी दोयुन उसे अपनी सारी स्टोरी बताता है एंड ये सब सुनकर जीना काफ़ी ज़्यादा रोने लगती है कि मुझे लगता था मेरी लाइफ अकेली मिजरेबल है, बट यहाँ पर तो सभी की हुई पड़ी है। इसके बाद वो दोयुन से कहती है कि मॉम हार्टलेस तो हो ही नहीं सकती, तो अपनी मॉम को प्यार से समझाना चाहिए। यहाँ पर दोयुन सभी तैयारी करता है, अपने सारे एम एक कागज़ पे लिखकर अपनी मॉम को सुनाने लगता है। यहाँ पर उसकी मॉम शुरुआत में तो काफ़ी काम रहती हैं, लेकिन लास्ट में वो दोयुन का पेपर छुड़ाती हैं, उसे मतलब स्टोरी उसे फाड़ देती हैं, पूरी तरीके ज़ोर से चलाती हैं। यहाँ पर दोयुन को वो थप्पड़ ही मार देती हैं। बेचारा दोयुन आज काफ़ी फ्रस्ट्रेट हो चुका था। वो अपनी मॉम पर वापस चला देता है। वो कहता है कि आपको कुछ भी कहना नहीं है, मैं आपकी सारी चीज़ों से इतना ज़्यादा डिप्रेस्ड हो गया हूँ कि अब मुझसे अब कुछ नहीं होगा, आप कुछ एक्सपेक्ट भी मत करना मुझसे। सुनकर उसकी मॉम थोड़ी सरप्राइज होती है बिकॉज दोयुन ने पहली बार पलट कर जवाब दिया था। यूनबिन अभी पढ़ने में बिल्कुल मन नहीं लगा पा रही थी, जिसके बाद अगले मॉक टेस्ट में वो चीटिंग का सोचती है।
और जब वो अपने इरेजर पर आंसर लिख लेती है एंड पेपर में उसे चीट भी कर लेती है, लेकिन जब वो पीछे मुड़कर देखती है तो उसे पता चलता है चैनसुल ने सब कुछ देख लिया है। इसके बाद क्या था, यून में इतनी ज़्यादा एम्बेरस हो जाती है कि यून वेन वहीं पर पेन रख देती है एंड अपना पेपर भी पूरा नहीं करती, फेल हो जाती है। आफ्टर दैट उसे इतनी ज़्यादा एम्बेरसमेंट होती है कि वो चैनसुल से ढंग से बात भी नहीं कर पाती। चैनसुल का प्रपोजल जो अधूरा रह गया था, वो सोचता है कि उसे अच्छी सी एक वॉच लेकर जीना को गिफ्ट करनी चाहिए। इसके बाद वो वॉच खरीदता है। पर हम दोनों को देखें तो उसकी मॉम उसके मोबाइल पर जीना का मैसेज देख लेती है। इसके बाद वो जीना को कॉल करती है उसे काफ़ी भला बुरा सुनाती है। उसे कहती है कि शैतान लड़की कि मेरे बेटे से दूर रहो, नहीं तो तुम्हारे लिए अच्छा नहीं होगा। इसके बाद जीना सोचती है कि क्या ये इसकी मॉम है, आई कांट बिलीव कि वो इतनी ज़्यादा रूड है। इसके बाद वो दो यून का मोबाइल भी छीन लेती है। दो यून जीना को मैसेज करता है कि बस मरने जा रहा है। इसके बाद जीना भाग कर उससे मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर दो यून इतना ज़्यादा रो रहा होता है कि जीना उसे गले लगा लेती है। इसके बाद जब हमारे चांसोल भाई साहब आते हैं तो इन दोनों को साथ में देखते हैं, वो भी इतनी अच्छी पोजीशन में। फिर क्या था, यहीं से मिसअंडरस्टैंडिंग का सिलसिला शुरू होता है। यहाँ पर उसे लगता है कि अब उसका नंबर नहीं लगने वाला बिकॉज दो यून पहली बार से मार चुका है। आफ्टर दैट जीना दो यून को उसे घर के बाहर तक छोड़ती है, बट दो यून घर नहीं जाता, वो अपनी सिटी से भाग जाता है बस लेकर एंड उसकी आंख किसी नए शहर में खुलती है। इसके बाद वो वापस जाने की जगह है वहाँ पर आसपास घूमता है, अच्छे अच्छे नज़ारे देखता है, बीच देखता है जो कि आज तक उसने कभी फील नहीं किया, वो आज फील करता है। वो सोचता है कि फ्री रहना कितना आसान है, घर की खिटपिट से तो यहीं पर मैं बसेरा बना लूँ, बट घर तो जाना ही पड़ेगा। यहाँ दो के लिए काफ़ी ज़्यादा परेशान रहती है एंड जब उसे काफ़ी टाइम बाद पता चलता है कि दो यून कहाँ पर है, क्योंकि दो यून उसे खुद फ़ोन करके बताता है। इसके बाद जीना उसे लेने के लिए जाती है। यहाँ पर साथ में चांसुल भी उसके साथ जा रहा होता है, लेकिन चांसुल को एन वक्त पर यूनमिन का कॉल आता है कि उसे उसकी ज़रूरत है। चांसुल को लगता है क्या पता वो पिछली बार की तरह बीमार हो। इसके बाद वो जीना को छोड़कर चला जाता है। जीना उसे रोकती है कि प्लीज़ मत जाओ, मैं अकेले कैसे जाऊंगी। यहाँ पर वो कहता है कि मुझे भी जाना ही होगा एंड I am sorry कि मैं तुम्हें बता नहीं सकता मैं कहाँ जा रहा हूँ। इसके बाद जीना भी उसे ज़्यादा नहीं रोकती। तो दो के पास पहुँचती है, काफ़ी टाइम स्पेंड करते हैं एंड वो दोनों खाना भी खाते हैं बिकॉज तो इनके पास तो पैसे होते नहीं हैं। रात होने पर उन्हें कोई बस नहीं मिलती। जीना की बड़ी बहन उन दोनों को पिकअप करने के लिए पहुंचती है। उन बहन चांसुल को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश थी एंड वो उससे बात करना चाहती थी बिकॉज उसने उसे चीटिंग कर करते हुए देख लिया था। दरअसल यून बिन भी उसी दिन से गायब थी, लेकिन आज वो चांसुल से बात कर काफ़ी अच्छा फील कर रही थी। इसके बाद जब चांसुल उसके इतने ज़्यादा करीब होता है तो वो चांसुल को किस कर लेती है। यहाँ पर चांसुल कहता है कि वेट, ये क्या हुआ? यहाँ पर वो कहता है कि तुम्हें तो पता है कि मैं जीना को पसंद करता हूँ। तभी यूनबिन कहती है कि I am sorry and आगे से मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगी, I am really sorry. इतना कहकर वहाँ से चली जाती है। यूरी और जीना काफ़ी ज़्यादा टाइम स्पेंड करते हैं। यूरी को समझ में आ गया होता है कि जीना से अच्छी फ्रेंड तो उसे कभी ज़िंदगी में मिल ही नहीं सकती। इसके बाद जब सैरा और बाकी सभी लड़कियां मिलकर ग्रुप पर जीना के बारे में बुरा भला कह रही होती हैं, तभी यूरी उन सबसे कह ही देती है कि तुम सबको शर्म आनी चाहिए, इतना सब उल्टा सीधा जीना के बारे में तुम लोग कैसे बोल सकते हो। इसके बाद क्या था, यूरी ने दरअसल सैरा से पंगा जो ले लिया था। इसके चलते जब कांगवुक और यूरी बाहर बात कर रहे होते हैं तो सैरा उन दोनों की फ़ोटो ले लेती है और उसे ऑनलाइन अपलोड कर देती है। फिर क्या था, हेट कमेंट्स की बाढ़ आ जाती है एंड सभी यूरी को स्पॉट करने लगते हैं कि यूरी कैसी लड़की एक लड़की को डेट कर रही है, जबकि उसका एक अलग से बॉयफ्रेंड है। यहाँ पर यूरी इन सबसे काफ़ी ज़्यादा परेशान हो गई थी। जीना ने एक यूनिवर्सिटी के बारे में बताया था, जिसे ऑफिशियली उसे एक प्रोफेसर ने अपॉइंट किया था, लेकिन सैरा भी उस यूनिवर्सिटी के बारे में जान गई थी and according to her marks Sarah के जीना से कुछ ज़्यादा ही थे। इसके चक्कर में जीना को वो यूनिवर्सिटी नहीं मिलती और सैरा को मिल जाती है। क्या था, जीना जब ये यूरी से पूछती है तो यूरी को तो कुछ पता ही नहीं रहता, वो तो क्लूलेस रहती है, लेकिन सैरा बातें बना देती है और वो कहती है कि उसे ये सब बताया था। अब मना भी नहीं कर सकती थी क्योंकि उसे इस बात का डर था कहीं सैरा उसे बुली ना करने लगे। नहीं कर पाती बिकॉज उसे बुली होने से काफ़ी ज़्यादा डर लगने लगा था। इसके बाद यूरी फिर से बुली नहीं होना चाहती थी, वो अपना बैग स्कूल में छोड़कर स्कूल से भाग जाती है। इसके बाद कांगवुक उसका बैग लेकर उससे मिलने के लिए पहुंचता है। यहाँ पर उसे बैग देता है, लेकिन यूरी कुछ ज़्यादा ही इमोशनल थी तो उसे गले लगाकर उसे चुप कराने लगता है। जीना भी काफ़ी ज़्यादा हार्ट ब्रेक थी, उसे लग रहा था कि यूरी उसकी बेस्ट फ्रेंड है ही नहीं, वो बस उसे ऐसी ही बातें बना रही है। इसके बाद उसे बहुत ही ज़्यादा बुरा लगता है। पूरी सारी बातें याद कर रही होती है, तभी उसकी बड़ी बहन उसके पास आती है एंड वो नशे में होती है तो वो जीना से कहती है कि स्कूल फ्रेंड्स ना कभी नहीं छूटे जाते, अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग है तो उसे अभी क्लियर कर लो, बाद में मिसअंडरस्टैंडिंग बढ़ती ही जाती है एंड वो किसी काम की रहती भी नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे दिल में काफ़ी बड़ा गहरा घाव कर जाती हैं। इसके बाद वो इतना सब जीना से कहती हैं। जीना को लगता है कि उसे यूरी से बात करनी चाहिए, लेकिन यूरी बाद में उस कैफ़े पर नहीं पहुंचती जहां पर उसने उससे प्रॉमिस किया था कि वो पहुंच जाएगी। यूरी वापस से बुली नहीं होना चाहती थी, वो स्कूल चेंज करने का फिर से डिसाइड करती है। यहाँ पर वो प्रोफेसर से बात करती है कि उसे अपना स्कूल चेंज करना है। यूरी की मॉम प्रोफेसर से बताती है कि वो पहले ही बुली हो चुकी है, नहीं चाहती कि मेरी बेटी दोबारा ये सब कुछ झेले। यहाँ पर प्रोफेसर कहते हैं कि नहीं, यूरी के तो इस स्कूल में काफ़ी अच्छे फ्रेंड हैं, है ना यूरी? यूरी कुछ भी नहीं कहना चाहती थी। यूरी अपना बैग उठाकर उस स्कूल से जाने लगती है, तभी जीना उसे रोकती है बिकॉज यूनबिन ने उसे सब कुछ बता दिया था। आफ्टर दैट जीना उसे रोकने की कोशिश करती है, लेकिन यूरी भाग जाती है। यूरी कहती है कि तुम चाहती क्या हो, मैंने तुमसे झूठ बोला एंड दैट्स ऑल राइट, अब हम कुछ भी नहीं है। यहाँ पर जीना कहती है कि तुम ये स्कूल क्यों चेंज कर रही हो? तभी यूरी कहती है बिकॉज वो पुराने स्कूल में बुली हो चुकी है, बुली करने वाली कोई और नहीं, उसकी खुद की बेस्ट फ्रेंड थी एंड वो नहीं चाहती कि वो अगेन बुली हो, वो भी अपनी बेस्ट फ्रेंड से। यहाँ पर जीना कहती है कि वो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है कि उसे कभी बुली कर सके।
वो उसे काफ़ी ज़्यादा पसंद करती है हमेशा पसंद करती रहेगी। ज़्यादा हार्ट वार्मिंग बातों के बाद यूरी और जीना फाइनली एक दूसरे के फिर से बेस्ट फ्रेंड बन जाते हैं, सारी मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाती है। दैट ये दोनों काफ़ी खुशी खुशी रहने लगते हैं। यहाँ पर कामवुक तो अभी भी ट्राई पर लगा था कि कैसे ना कैसे बस यूरी पट जाए मुझसे, बट यार पटती कहाँ है वो। आफ्टर दैट सभी के हाई स्कूल कंप्लीट हो जाते हैं। यूनून अपनी मॉम को भी मना लेता है, उसकी मॉम उसे इतना ज़्यादा इमोशनल देखकर फाइनली मान ही जाती है। कामवुक और यूरी में भी काफ़ी अच्छे स्टार्ट हो गया था। यूरी और कामवुक भी एक दूसरे से काफ़ी बातें करने लगे थे। इन दोनों की लव स्टोरी फ्यूचर में तो स्टार्ट हो ही जाएगी। सोल ने जीना को प्रपोज कर दिया होता है एंड जीना ने उसे तुरंत ही एक्सेप्ट कर लिया होता है बिकॉज़ दोनों तो एक दूसरे को पहले ही पसंद करते हैं। आफ्टर दैट ये सभी अपना लंच करते हैं बिकॉज़ ये उनका हाई स्कूल में लास्ट दिन होता है, तो ये सभी पार्टी करते हैं एंड काफ़ी इंजॉय करते हैं। एंड यहाँ पर कामवुक की नज़रें बस यूरी पे ही टिकी हुई होती हैं। आफ्टर दैट ये सभी लास्ट में फ़ोटो क्लिक कराते हैं। इसी के साथ हमारा ये drama यहीं पर ख़त्म होता है।